जय हिंद दोस्तों, 80 शब्द प्रति मिनट की गति से लीगल dictaion शुरू होगी थोड़ी ही देर बाद। दोस्तों, ये सभी डिफ़िकल्ट आउटलाइन और dictation का मैटर आपको हमारे Telegram Group और What's App Group पर भी दे दिया जाएगा। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहां से जुड़कर dictation की सभी डिफ़िकल्ट आउटलाइन और dictation का मैटर पा सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं 80 शब्द प्रति मिनट की गति से लीगल dictation स्टार्ट। हमारे समक्ष विद्यमान प्रश्न का उत्तर विधि के उपयुक्त स्थिर सिद्धांत और भूमि के आवंटन से संबंधित कानूनी नियमों जैसे कि ऊपर समझा गया है और कार्यान्वित किया गया है के अनुसार दिया जाता है। जैसा कि पूर्व में बताया जा चुका है, आवंटन के नियम से यह अभिप्रेत माना जाना चाहिए कि आवंटन की प्रक्रिया की उक्त अपेक्षा को पूरा करना होगा, जिससे संविधान के अनुच्छेद 14 के साथ किसी विरोध से बचा जा सके। इस प्रकार कार्यान्वयन किए जाने पर इन नियमों से यह अभिप्रेत है कि औद्योगिक प्रयोजन के लिए आवंटन हेतु आरक्षित और अलग रखी गई भूमि को ऐसी प्रक्रिया अपनाते हुए विहित रीति में पट्टे पर दिया जाना चाहिए, जिससे उन सभी पात्र इच्छुक दावेदारों को जिनके नाम पर आवंटन हेतु विचार किया जाना है, समान अवसर मिल सके। निस्संदेह राज्य सरकार को इस बात की छूट होगी कि अलग रखी गई भूमि पर स्थापित किए जाने के लिए अपेक्षित उद्योग के प्रकार का विनिश्चय आवश्यकताओं और अन्य सुसंगत तथ्यों को ध्यान में रखते हुए करें। इससे आवेदकों के नाम पर विचार किए जाने का क्षेत्र अवधारित किया जा सकेगा। राज्य सरकार द्वारा ये सभी बातें आवंटन हेतु भूमि अधिसूचित किए जाते समय प्रकट कर देनी चाहिए, जिससे कि इच्छुक दावेदार भूमि के आवंटन के प्रक्रम से पूर्व अनुदान के लिए पात्रता की शर्त जान सके।
ऐसे प्रत्येक व्यक्ति को जो विहित रीति में पट्टे पर भूमि प्राप्त करना चाहता है और पात्रता की शर्तें पूरी करता है, विचार किए जाने के मामले में समान अवसर दिया जाना चाहिए। अवसर की समानता से सभी प्रकार की समानता अभिप्रेत है, जिसके अंतर्गत अनुदान के निबंधन और शर्तें भी आती हैं, तभी अवसर अर्थपूर्ण हो सकेगा। यह सर्वविदित है कि लोक नोटिस जारी करके विनिर्दिष्ट समय के भीतर प्रस्ताव आमंत्रित करने का ढंग या लोक नीलाम करने संपत्ति के निष्पक्ष आवंटन के सर्वस्वीकृत तरीके हैं, जिससे सभी हितबद्ध व्यक्तियों को समान अवसर मिल जाता है। यह भी पूरी तरह स्पष्ट है कि दूसरे व्यक्तियों की अपेक्षा करते हुए और ऐसे अनुदान की उपलब्धता के तथ्य को अधिसूचित किए बिना केवल एक ही व्यक्ति को आवंटन का प्रस्ताव करना पक्षपात करने और दूसरे व्यक्तियों को समान अवसर से वंचित किए जाने की कोटि में आता है। सरकारी अनुमान वितरित किए जाते समय ऐसा तरीका अपनाया जाना स्पष्टतः अनुज्ञेय है। हमारे मतानुसार प्रस्तुत मामले में अपनाई गई आवंटन की प्रक्रिया पूरी तरह पक्षपात के स्पष्ट दोष से त्रस्त है। स्टॉप।